हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप सब। सिंप्लीफाई Law में आप सभी का स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं Legal History का एक टॉपिक जिसका नाम है Charter of 1753। पिछले session में हमने Charter of 1726 डिस्कस किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ देख लीजिए, आज का वीडियो समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। उससे पहले के सेशंस में हमने Mayor's कोर्ट डिस्कस किए थे, Mayor's Court of 1726 and also of 1687 over here. अगर आपने वो भी वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लीज़ देख लीजिएगा, बहुत ही हेल्पफुल रहेंगे आपके लिए और आगे के वीडियो समझने में भी काफ़ी हेल्प मिलेगी। आ, मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन वीडियोस के लिंक डाल दूँगी, प्लीज़ चेक कीजिएगा। तो चलिए आज का session शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इसका बैकग्राउंड कि Charter of 1753 आखिर क्यों इशू किया गया। तो देखिए, the Charter of 1753 was issued mainly to remove the defects in the Charter of 1726। तो Charter of 1753, ये वाला चार्टर, जो भी डिफेक्ट्स थे Charter of 1726 में, उन डिफेक्ट्स को रिमूव करने के लिए स्पेसिफिकली इशू किया गया। In the year 1746 the French got the control of Madras Presidency. ठीक है, 1746 में फ्रेंच को मद्रास प्रेसिडेंसी का कंट्रोल मिला। Because of this, Madras Corporation, which was created after the Charter of 1726, was ceased to function. तो इसकी वजह से ये मद्रास कॉरपोरेशन जो क्रिएट की गई थी आफ्टर द Charter of 1726, ये सीज हो गई, ये बंद कर दी गई। In the year 1749 again British got the control of Madras. तो वापस 1749 में ब्रिटिश को मद्रास का कंट्रोल मिला। To establish again the Madras Corporation, King George II again issued a new charter on the eighth January 1753। तो इसी मद्रास कॉरपोरेशन को वापस से इस्टेब्लिश करने के लिए किंग जॉर्ज ने वापस से ये नया चार्टर इशू किया गया। कब? तो eighty eighth Jan 1753. Okay, the company officials utilized this chance and tried to remove all the disadvantages of the Charter of 1726. तो कंपनी के ऑफिशियल्स जो, जो थे उन्होंने इस, इसका इस मौके का फ़ायदा उठाया और जो भी डिसएडवांटेजेस, जो भी डिफेक्ट्स थे, जो भी गलतियां हुई थी 1726 के चार्टर में, उसे इम्प्रूव करने की, उसे रिमूव करने की कोशिश की गई इस चार्टर में। अब देखिए इसमें क्या-क्या चेंजेस किए गए, क्या-क्या प्रोविजंस नए लाए गए। तो देखिए, this new Charter of 1753 was mainly applicable to all the three presidency town. तो वापस ये जो नया चार्टर है ये तीनों प्रेसिडेंसी के लिए अप्लाई होता है, Madras, Bombay and Calcutta. This charter change the method of appointment of mayor and alderman. इस चार्टर में क्या हुआ, मेयर एंड एल्डरमैन की अपॉइंटमेंट की जो भी मेथड थी वो चेंज कर दी गई। ठीक है, 1726 में कैसा था, मेयर जो है वो एल्डरमैन्स के बीच में से अपॉइंट होता था। तो इस तरह से कुछ अलग तरह की मेथड थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है 1726 वाला चार्टर का तो देख लीजिए, आपको समझ आ जाएगा कि उसमें क्या-क्या प्रोविजंस थे। ठीक है, तो देखिए इस चार्टर में क्या हुआ, जो अपॉइंटमेंट की मेथड थी मेयर और एल्डरमैन की, वो चेंज कर दी गई। कैसे कर दिया गया, तो governor and council got the power to appoint the alderman over here. तो यहाँ पे गवर्नर एंड काउंसिल को पावर दी गई कि वो एल्डरमैन को अपॉइंट करेंगे। अब regarding selection of the mayor, the corporation selected the names of two people and and the governor and council selected one of them as the mayor every year. और मेयर के सिलेक्शन में कैसा हुआ, तो दो नाम लिए जाएंगे, ठीक है, और गवर्नर एंड काउंसिल क्या करेगा, उसमें से एक एक इंसान को, एक पर्सन को as a mayor every year select करेगा। This way mayor become the puppet of the governor and council. अब अपॉइंटमेंट की जो भी पावर है ये गवर्नर एंड काउंसिल के हाथ में दी गई है, तो डेफिनेटली मेयर क्या बन गया, गवर्नर एंड काउंसिल का पपेट बन गया। And also further the mayor as well as alderman became the nominee of the government and the government got the full control of the corporation. तो इस तरह से इनडायरेक्टली हम देख सकते हैं कि जो एग्जीक्यूटिव है, जो गवर्नर एंड काउंसिल है, उसके हाथ में पूरी सत्ता आ गई, या जो भी अपॉइंटमेंट, रिमूवल, जो भी सब चीज़ें हैं, ये गवर्नर एंड काउंसिल के पास, मतलब उनके पास पावर दी गई। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं क्या होने लगा, ये जो ये मेयर हैं, ये जो एल्डरमैन्स हैं, ये क्या होने लगे, पपेट होने लगे उनके हाथ के। This way government got the power to appoint the जज ऑफ द मेयर, यानी कि जो एग्जीक्यूटिव है वो जुडिशरी का रोल प्ले कर रही है या जुडिशरी में इंटरफियर कर रही है, हम ये कह सकते हैं, क्योंकि गवर्नर एंड काउंसिल को या गवर्नमेंट को क्या मिल गया, पावर मिल गया कि वो मेयर के, मतलब मेयर कोर्ट की जो है जजेस को अपॉइंट कर सकते हैं and remove him also if he disobeyed the governor. और अगर उसने गवर्नर को डिसओबे किया, उनकी बात नहीं मानी है, डिसरिस्पेक्ट किया, तो वो उसे रिमूव भी कर सकते हैं। Mayor's court lost all the autonomy and independence and become secondary in nature. तो कहीं ना कहीं 1726 के चार्टर में हमने देखा था कि मेयर कोर्ट के पास एक तरह की ऑटोनॉमी है, एक तरह का इंडिपेंडेंस है, जबकि हम यहाँ पे इस चार्टर में देख सकते हैं कि जो ऑटोनॉमी, जो इंडिपेंडेंस मेयर्स कोर्ट को पहले के चार्टर में था वो यहाँ पे नहीं है, वो लॉस्ट कर चुके हैं, सेकेंडरी नेचर के बन चुके हैं। The court was allowed to hear the Indian cases only if both native Indian Indian parties agreed and submitted the cases to the mayor court. अब ये कोर्ट इंडियन केसेस तभी ट्राई कर सकता है जब ये इंडियन नेटिव पार्टीज एग्री करेंगे उस बात को और अपनी केसेस मेयर्स कोर्ट में सबमिट करेंगे। ओके।
Mayor's court got the right to take an action against the mayor. ठीक है, मेयर कोर्ट के पास राइट है कि वो मेयर जो जज है, मेयर है, जो मेन है, उसके अगेंस्ट एक्शन भी ले सकता है। No person was allowed to sit as a जज if he was interested in the matter in any way. कोई भी उठ के, कोई भी इलिटरेट या कोई भी, अ, जिसे लीगल नॉलेज नहीं है, वो ऐसे ही उठ के, अ, एज अ जज परफॉर्म नहीं कर सकता है, रोल परफॉर्म नहीं कर सकता है, वो एज अ जज नहीं बैठ सकता है। Mayor's court got the power to, uh, to hear the cases against the governor और गवर्नमेंट ओवर। तो यहाँ पे देखो एक है, अ, कि मेयर कोर्ट के पास पावर है कि जो गवर्नर जो है या गवर्नमेंट जो है उनके खिलाफ अगर कोई केसेस फाइल हुए हैं, कोई अगर कंप्लेंट आई है, तो वो ये केसेस ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक ये फ़ायदा या एडवांटेजेस या एडवांटेज या मेरिट है हम कह सकते हैं कि मेयर्स कोर्ट गवर्नर या गवर्नमेंट के अगेंस्ट जो भी केसेस होंगे वो उन्हें, अ, ट्रीट कर सकता है या देख सकता है उनके cases. The new charter also created the new court called as court of request at each presidency town to decide cheaply and quickly cases up to 5 pagodas. तो ये नए चार्टर ने एक नया कोर्ट भी, एक छोटा सा नया कोर्ट भी क्रिएट किया है जिसका नाम है कोर्ट ऑफ रिक्वेस्ट। और ये court of request each presidency town में रहेगा, मद्रास में भी रहेगा, कलकत्ता में भी रहेगा, बॉम्बे में भी रहेगा। ठीक है, अब ये कोर्ट ऑफ रिक्वेस्ट क्यों किया गया है क्रिएट? तो ये जो च-, मतलब जो, अम, छोटे मोटे जो भी, अ, केसेस हैं अप टू 5 पगोडास, ये ट्राई कर सकते हैं क्विकली, यानी कि मतलब ज़्यादा, अ, मेयर्स कोर्ट के ऊपर ज़्यादा बर्डन नहीं रहेगा। ठीक है, चीपली एंड क्विकली केसेस जो हैं अप टू 5 पगोडास ये कोर्ट ऑफ रिक्वेस्ट क्या कर सकता है, ट्राई कर सकता है। अब 1 pagoda equals to 3 rupees, हमारे आज के 3 rupees is equal to 1 pagoda. Okay, मतलब ये, अ, अ, करेंसी के टाइप में तब की करेंसी हुआ करती थी। Now this court was establish to help poor Indian litigants who can not afford the expenses of the court. अब ये कोर्ट क्यों एस्टैब्लिश किया गया? तो जो भी, अ, अ, पुअर इंडियन लिटिगेंट्स थे, जो बहुत ही मतलब गरीब थे, जो केसेस एक्सपेंसेस के भर नहीं सकते थे केसेस के, तो उनके लिए ये कोर्ट को इस्टेब्लिश कर दिया गया कि उनके जो भी छोटे मोटे केसेस हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट में या कम पैसों में क्या करें, अच्छे से सॉल्व हो जाए। Now this court weekly sat once, तो हफ्ते में एक बार ये कोर्ट बैठता था। Requ-, request court have the power to hear the Indian matter also. तो यहाँ पे सिर्फ ब्रिटिश सेटलमेंट या ब्रिटिश जो भी नेटिव्स थे या जो ब्रिटिश इनहेबिटेंट्स थे उनके ही नहीं बल्कि इंडियन मैटर ऑल्सो ये कोर्ट क्या करता था, ट्राई करता था। नाउ टोटल हमारे पास तब, अ, 1753 के चार्टर के टाइम 3 कोर्ट्स थे। ठीक है, कोर्ट ऑफ रिक्वेस्ट जो अभी हमने देखा, मेयर्स कोर्ट जो ऑलमोस्ट या मोस्टली सिविल जुरिस्डिक्शन ट्राई करता था, and justice of the peace and court of quarter session जिसके अंदर गवर्नर एंड काउंसिल थे। ओके, अब ये जो अपील है मेयर्स कोर्ट से जो भी अपील जाएँगी वो गवर्नर एंड काउंसिल के पास जाएँगी और आगे गवर्नर एंड काउंसिल के आगे ये जो केसेस हैं या जो अपील्स हैं ये प्राइवी काउंसिल में जाएँगी in England, which was the final authority.
अब देखिए, this charter introduced many changes but this charter took away the independence of the mayor court. जैसे हमने कहा कि बहुत से चेंजेस कर दिए गए इस चार्टर में, लेकिन क्या हुआ, मेयर्स कोर्ट का कहीं ना कहीं जो इंडिपेंडेंस था, जो उनके हाथ में ऑटोनॉमी थी, वो कहीं ना कहीं वो खो चुके थे, which was given to this court by the charter of 1726। Now the East India Company with this charter also always follow the policy not to break the customs of Hindu and Muslims. ये हिंदू मुस्लिम्स के कस्टम्स से पंगे नहीं लेते थे। जो भी ईस्ट इंडिया कंपनी थी, इस चार्टर में उन्होंने ऐसी पॉलिसी बनाई थी कि वो जो भी, अ, अ, हिंदू एंड मुस्लिम के जो भी कस्टम्स हैं उन्हें ब्रेक नहीं करेंगे, उनके, उनके जो भी कस्टम्स हैं वो उनके अकॉर्डिंग फॉलो होते रहेंगे। When both the Indian parties agreed, that time only mayor court handled those cases. तो पे-, केस, कस्टम्स के अकॉर्डिंग उनके केसेस, उनके जो कुछ भी प्रॉब्लम्स थे हिंदू मुस्लिम्स के, वो सॉल्व हुआ करते थे। हाँ, अगर पार्टीज खुद ही एग्री करती हैं कि हाँ उन्हें मेयर कोर्ट में अपना केस लेकर जाना है, तब क्या करता था मेयर कोर्ट, उनके केसेस को ट्राई करता था। Now an executive enjoyed more powers as they appointed company servants as the judges. तो जो एग्जीक्यूटिव था वही मेयर, मेयर को अपॉइंट करता था या एल्डरमैन अपॉइंट करता था या एज अ, या जजेस करके अपॉइंट करता था कंपनी सर्वेंट्स को। तो यहाँ पे एग्जीक्यूटिव के हाथ में क्या थी, ज़्यादा पावर्स थी, ठीक है। तो executive handle the cases in such a way that it does not harm them और did not harm the company servants और देयर फ्रेंड्स। तो एग्जीक्यूटिव इन केसेस को इस तरह से हैंडल करता था कि उन्हें कोई तकलीफ ना हो, ठीक है, उन्हें उनसे कोई हार्म ना हो, या कंपनी सर्वेंट्स जिन्हें उन्हें, अ, वो, अ, एग्जीक्यूटिव ने एज अ जजेस अपॉइंट किया है तो उन्हें ऐसा कोई हार्म ना हो, या उनके जो भी, अ, क्लोज फ्रेंड्स हैं उन्हें कोई हार्म ना हो। तो इस तरह से वो केसेस हैंडल करता था। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितनी पार्शलिटी है, कितना अनफेयर चीज़ें हो रही हैं यहाँ पे, इनजस्टिस हो रहा है। तो ये सब चीज़ें थी तब। In 1772 House of Commons appointed a committee of secrecy to check the affairs of the East India Company. तो 1772 में हाउस ऑफ कॉमन्स जो है उन्होंने एक कमेटी अपॉइंट की, कमेटी ऑफ सीक्रेसी, जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी में होने वाले अफेयर्स को चेक करती थी कि प्रॉपरली हो रहा है या नहीं, लीगली जस्टली हो रहा है या नहीं। तो इन सभी चीज़ों को, अफेयर्स को चेक करने के लिए इस कमेटी को अपॉइंट किया गया था। The committee in its seventh report gave adverse report regarding the Calcutta judicial system. अब इस कमेटी ने अपने सेवेंथ रिपोर्ट में कलकत्ता जुडिशियल सिस्टम के अगेंस्ट उल्टा ही रिपोर्ट दे दिया है, ठीक है। द रिपोर्ट स्टेटेड, उस रिपोर्ट में ये था कि जो मेयर कोर्ट है वो अपने मन के अकॉर्डिंग, अपने हिसाब से किसी भी तरह से बिहेव कर रहे हैं, ठीक है, बिना इंग्लिश लॉ को फॉलो किए, इंग्लिश लॉ के अकॉर्डिंग वो चल ही नहीं रहे हैं, अपने हिसाब से अपनी मन मर्जी के अकॉर्डिंग वो कर रहे हैं। तो इस तरह से उन्होंने अपने सेवेंथ रिपोर्ट में मेयर्स कोर्ट के, मतलब जो कलकत्ता जुडिशियल सिस्टम थी, मेयर कोर्ट के बारे में ऐसा उन्होंने उल्टा रिपोर्ट दिया। तो as a result of criticism, इसकी वजह से क्या किया गया, Supreme Court was established at the Calcutta in the year 1774।
तो इसीलिए सुप्रीम कोर्ट को इस्टेब्लिश किया गया at the Calcutta in the year 1774। आगे हम ये भी पढ़ने वाले हैं अलग से, ठीक है। The Supreme Court of Calcutta was independent court and does not work under company executive. तो ये जो सुप्रीम कोर्ट था कलकत्ता का, ये एक इंडिपेंडेंट कोर्ट था और कंपनी एग्जीक्यूटिव के अंडर या उनके लिए काम नहीं करता था। Okay, and consisted of professional lawyers who knew English law in depth. और ये जो जजेस थे, यहाँ पे जो लॉयर्स थे, ये सभी प्रोफेशनल लॉयर्स थे जो लीगली मतलब जो जिन्होंने जिन्हें रियल लॉ का नॉलेज है, ठीक है, जो जो लॉ को, इंग्लिश लॉ को डेप्थ में अच्छे से जानते हैं, तो ऐसे लीगल प्रोफेशनल्स हायर किए गए। तो इस तरह से ये है Charter of 1753। आई होप आपको समझ आया होगा। बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में, ल्यूसिड लैंग्वेज में समझाने की कोशिश की है। अगर आपको ये session समझ आया हो, अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया हो, तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए, subscribe करना ना भूलें और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। Thank you so much.